यह एक ऐसी सीट है जहां से पिछले चुनाव में एक प्रेमी बागी हो गए और कांग्रेस चुनाव हार गई। बगावत यहां के हर चुनाव में नजर आएगी। इस सीट ने सिर्फ दो लोगों को रिपीट किया है। कांग्रेस कुल मिलाकर अब तक हुए चौदह चुनाव में सिर्फ चार जीत सकी है। तो बात आज केशोरायपाटन की करेंगे। भगवान विष्णु के नाम पर बसी ये नगरी और आसपास का इलाका हाड़ौती क्षेत्र में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित बूंदी जिले की एक सीट है। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप, आप देख रहे हैं thinq 360 का कार्यक्रम चुनावी रणक्षेत्र यानी कि बैटल ग्राउंड। इस सीट पर बगावत का एक अनूठा इतिहास है। केशोरायपाटन से गोपाल पचेरवाल, जो कि जनता पार्टी के टिकट पर लगातार दो बार विधायक रहे, लगभग 1977 से 2008 तक हर बार अलग-अलग सिंबल से चुनाव लड़े। यहां बीजेपी से विधायक रहने वाला भी बागी हुआ और कांग्रेस वाला भी। यह कोटा लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है। फिलहाल देश की लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला यहां से बीजेपी के टिकट पर सांसद हैं और श्रीमती चन्द्रकान्ता मेघवाल बीजेपी के सिंबल पर विधायक। फिलहाल इस सीट पर दो सौ नब्बे बूथ हैं और मतदाताओं की संख्या दो लाख इकहत्तर हजार को पार कर चुकी है। तेरह हजार नौ सौ पैंतीस वोट बीते चार साल में यहां नए जुड़े हैं और एक बूथ पर औसतन नौ सौ अड़तीस मतदाता पंजीकृत हैं। 2018 चुनावों की अगर बात करें तो यहां से बीजेपी ने कोटा जिले में रामगंज मंडी से लगातार दो बार विधायक रही चन्द्रकान्ता मेघवाल को केशोरायपाटन भेजा। तो उन्होंने एक आसान सी दर्ज की। इस दर्ज में योगदान रहा चुन्नीलाल प्रेमी का। चुन्नीलाल प्रेमी कांग्रेस के टिकट पर 2013 में विधायक बने थे और उनकी जगह कांग्रेस ने युवा राकेश बोयत को टिकट दे दिया। प्रेमी निर्दलीय हो गए और उन्होंने 35,115 वोट पाए, जबकि जीत का अंतर 7,119 वोट का ही रहा। यहाँ नोटा को भी करीब सवा चार हजार वोट मिले। इससे पहले 2013 में बीजेपी ने अपनी 2008 की भूल सुधारते हुए पूर्व मंत्री और यहां से विधायक रहे बाबूलाल वर्मा को एक बार फिर से प्रत्याशी बनाया। उन्होंने कांग्रेस के सीएल प्रेमी को 12,677 वोटों से हराया था। इस चुनाव में पूर्व विधायक घासीलाल एक बार फिर से बागी थे और उन्होंने नेशनल पीपुल्स पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ा और सैंतीस हजार एक सौ पचपन वोट पाए। ऐसे में त्रिकोणीय मुकाबला हुआ और बीजेपी की राह खासा आसान हो गई। 2008 में कांग्रेस ने सीएल प्रेमी को चुनाव मैदान में अपने सिंबल पर उतारा था, तो नए परिसीमन के चलते बाबूलाल वर्मा की जगह बीजेपी ने पूर्व विधायक गोपाल पचेरवाल, जो कि लगातार अलग-अलग सिंबल पर संघर्ष कर रहे थे, उन्हें प्रत्याशी बना ही दिया। परंतु चार हजार तीन सौ बावन वोट से गोपाल चुनाव हार गए। पूर्व विधायक घासीलाल मेघवाल, जो कि भाजपा से थे, वो बागी हो गए थे और तेरह हजार एक सौ अट्ठानवे वोट लाकर बीजेपी की हार सुनिश्चित कर दी। इससे पहले, इससे अगले चुनाव में जो नए परिसीमन यानी कि 2008 का जो चुनाव हुआ था, इस सीट का नाम केशोरायपाटन हुआ। इससे पहले पाटन नाम से विधानसभा सीट हुआ करती थी। अगर हम बात करें इससे पुराने इतिहास की, यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन का पहले विधानसभा का जो चुनाव हुआ था, वहां सिर्फ उनतीस फीसदी मतदान हुआ।
केसरी सिंह हाड़ा यहां से रामराज्य परिषद के पहले विधायक बने और करीब चवालीस प्रतिशत वोटों के अंतर से जीते। कांग्रेस के भंवरलाल यहां हारे थे। सत्तावन में दूसरी विधानसभा के लिए पाटन से चुनाव नहीं हुए। बासठ में यहां फिर चुनाव हुए तो जनसंघ के टिकट पर हरिप्रसाद करीब साढ़े तीन हजार वोट से जीते। उन्होंने कांग्रेस के भंवरलाल को हराया। तीसरी विधानसभा यानी कि सड़सठ के चुनाव में यह अनुसूचित जाति के लिए सीट आरक्षित हो गई। इस चुनाव में कांटे की टक्कर हुई। कांग्रेस के नंदलाल बैरवा बहुत ही कम अंतर यानी कि मात्र एक सौ उनचालीस वोट से चुनाव जीते। उन्होंने जनसंघ के एम लाल को हराया। निर्दलीय मथुरू यहां सोलह सौ छप्पन वोट ले गए, मार्जिनल वोट से कहीं ज्यादा। इससे अगले यानी कि उन्नीस सौ बहत्तर के चुनाव में नंदलाल बैरवा करीब साढ़े तेरह हजार वोटों के अंतर से जनसंघ के सीताराम पर भारी पड़े और लगातार दूसरी बार विधायक बने। उन्नीस सौ सतहत्तर में जेपी की संपूर्ण क्रांति का नारा पूरे देश में गूंज रहा था। इमरजेंसी से निकल के आए देश के लोगों ने जब यहां चुनाव हुए तो जनता पार्टी के गोपाल पचेरवाल को आ, समर्थन दिया और पचेरवाल ने कांग्रेस के कल्याणमल को बुरी तरह हराया। जीत का अंतर करीब बयालीस प्रतिशत वोटों का रहा। अगले vidhan sabha chunav यानी उन्नीस सौ अस्सी में पाटन सीट पर एक बार मुकाबला फिर से गोपाल पचेरवाल और कल्याणमल के बीच रहा, लेकिन इसमें एक बार फिर जेपी वाली जनता पार्टी के गोपाल पचेरवाल भारी पड़े और दूसरी बार तेरह सौ अठारह वोटों के अंतर से जीत के विधानसभा पहुंचे। उन्नीस सौ पचासी में बीजेपी ने यहां से अपने उम्मीदवार के रूप में मांगीलाल मेघवाल को उतारा। मांगीलाल कृषि विभाग में सरकारी सेवा में थे, बूंदी में शिफ्ट हुए थे, लेकिन यहां के रहने वाले नहीं थे। वे पाली जिले की जैतारण तहसील के गरनिया गांव के रहने वाले थे और बूंदी के कापरेन इलाके के अड़ीसा गांव में बस गए थे। मांगीलाल ने नंदलाल बैरवा को इक्कीस सौ तीन वोट से हराकर विधानसभा में पहुंचने में सफलता हासिल की। उन्नीस सौ नब्बे में भी मांगीलाल दूसरी बार जीत गए और उन्होंने कांग्रेस के दिनेश कुमार को करीब पंद्रह हजार आठ सौ वोटों से हरा दिया। उन्नीस सौ तिरानवे के चुनाव में कांग्रेस ने एक बार फिर से पूर्व विधायक नंदलाल बैरवा को बीजेपी के मांगीलाल के सामने उतारा, लेकिन मांगीलाल फिर जीत गए और करीब आठ हजार वोटों से उन्होंने बैरवा को हरा दिया। यहाँ जनता दल के टिकट पर पूर्व विधायक गोपाल पचेरवाल भी चुनाव लड़ रहे थे, उन्हें दस हजार वोट मिले। अठानवे में जब कांग्रेस की लहर आई, अशोक गहलोत सीएम बने थे, उस चुनाव में यूथ कांग्रेस के जिलाध्यक्ष घासीलाल मेघवाल को कांग्रेस ने टिकट दिया, तो बीजेपी ने भी टिकट बदला। बीजेपी ने यहां से रामनारायण मेघवाल को अपना प्रत्याशी बनाया, जो तेरह हजार चार सौ अट्ठारह वोट से हारे। पूर्व विधायक गोपाल पचेरवाल, जिनका हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, वो एक बार फिर से बागी खड़े हुए। इस बार वे समता पार्टी से टिकट लाए, लेकिन करीब नौ हजार वोट ही पा सके। यह सीट जो बीजेपी का गढ़ थी सतहत्तर से और बीजेपी विचारधारा वाली पार्टियों का गढ़ थी, उस पर कांग्रेस ने सेंध लगा दी। या कांग्रेस अब तक मात्र दो ही चुनाव जीती थी। दो हज़ार तीन में जब वसुंधरा राजे की लॉन्चिंग हुई तो उन्होंने बीजेपी झालावाड़ के डग से डग जो विधानसभा सीट है वहां से झालावाड़ में, वहां से जो विधायक थे और भैरव सिंह सरकार में मंत्री रह चुके बाबूलाल वर्मा को यहां से चुनाव मैदान में उतारा। वर्मा ने पार्टी को निराश नहीं किया। वे घासीलाल मेघवाल को चार हजार तीन सौ बावन वोटों से हराकर विधानसभा में पहुंचे। पूर्व विधायक पचेरवाल, जो कि कभी निर्दलीय और कभी किसी अन्य पार्टी से टिकट ला रहे थे, इस बार जनता दल से लड़े, जनता दल यूनाइटेड मैदान में उतरे और करीब बीस हजार चार सौ वोट उन्होंने सिक्योर किए। केशोरायपाटन जो है उसका बता चुके, 2008 में सीएल प्रेमी बने, फिर 13 में बाबूलाल वर्मा फिर बने और 18 में एक बार चन्द्रकान्ता मेघवाल रामगंज मंडी से यहाँ शिफ्ट होके विधायक हैं। केशोरायपाटन भगवान विष्णु की नगरी है। इसे केशव राय पाटन यानी केशव भगवान विष्णु का एक और नाम है, उनके नाम से भी जाना जाता है। मंदिरों के लिए बड़ी ख्यात है और वसुंधरा राजे द्वारा यहाँ 2022 में एक राजनीतिक इवेंट, जिसको निजी इवेंट कहा जाता है, जन्मदिन मनाए जाने से राजनीतिक रूप से और अधिक चर्चाओं का बाजार गर्म हुआ था। यहाँ पे ये इलाका बीजेपी के प्रभाव वाला है। देखना यह है कि 2023 में पार्टियां किसे चुनकर टिकट देती है और जनता किस प्रत्याशी नाम सिंबल के आगे ईवीएम का बटन दबाएगी। फिलहाल आप सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए। धन्यवाद।